मुझे नहीं लगता यार किसी भी डिवाइस के लिए इतनी ज्यादा रिक्वेस्ट आई होगी। यहाँ पे है मेरे पास vivo T3 जिसको यार मैंने फ्लिपकार्ट के ऊपर से ऑर्डर करा है और फ्लिपकार्ट ने भाई इस बार लेट नहीं, उसी दिन डिलीवरी दी, वो भी तीन घंटे के अंदर ही अंदर। बहुत ज्यादा सरप्राइज हो गया। तो कुछ टाइम से इसको मैं यूज कर रहा हूं। चलो आज की वीडियो में आपको बताता हूं किस तरीके का फोन ये vivo T3 मिल जाएगा। इवन हल्का सा आपके लिए ना यार iQOO Z9 के साथ थोड़ा सा कैमरा कंपैरिजन भी करके बताऊंगा कि किस तरीके का कैमरा किसमें ज्यादा बेटर मिल जाता है, क्योंकि यार काफी सारे लोग बोल रहे थे vivo T3 के अंदर पीछे तीन कैमरा है, iQOO में पीछे दो ही कैमरा मिलते हैं, तो किसमें बेटर है। सबसे पहले क्विक अनबॉक्सिंग दिखा दूं तो यार फ्लिपकार्ट का बॉक्स है, उसके अंदर यहाँ पे आपको vivo का बॉक्स मिल जाएगा, ऊपर T3 लिखा हुआ है, साइड में कुछ स्पेसिफिकेशन वगैरह भी है। जैसे ही इसको ओपन करेंगे, सबसे ऊपर रखा हुआ है फोन, तो इसको निकाल कर रखते हैं और थोड़ा सा साइड में नीचे यहाँ पे आपको मिल जाएगा कुछ पेपर वर्क्स एंड साथ ही साथ आपको एक टीपीयू केस भी मिल जाता है। उसी में मिलेगा आपको एक 44 वॉट का vivo का फ्लैश चार्जर एंड आपको एक टाइप सी वाली चार्जिंग केबल, साथ ही साथ आपको एक सिम इजेक्टर पिन भी इसके अंदर मिल जाएगी। अच्छा, अब ये vivo की टी सीरीज जो रहती है ना मोस्टली ऑनलाइन सेंट्रिक रहती है, लेकिन हाँ आपको ऑफलाइन में भी कुछ दिनों में मिल जाएगा, लेकिन फिलहाल आप इसको ऑनलाइन ही ले सकते हो। और इसके अंदर जो परफॉर्मेंस प्राइस के हिसाब से मिल रही है वो vivo की यार टी सीरीज के ही अंदर मिलती है। बहुत ही तगड़ी परफॉर्मेंस, तगड़ा कैमरा, आगे सब चीज आपको बताता हूं। सबसे पहले डिजाइन देख लो, कतई मैं लिटरली बताऊंगा यार, जैसे दूर से देखने में लगता है एक थ्री डी टेक्सचर वगैरह दिया हो, पास जाके देखोगे तो फ्लैट ही है, लेकिन अच्छा सा यहाँ पे यार थ्री डी वाला लुक दिया हुआ है। देखने में मैं जरूर से कहूंगा बहुत ही ज्यादा अपीलिंग लगता है। फिंगरप्रिंट मैग्नेट नहीं है, स्क्रैचेस आपको इतनी जल्दी विजिबल नहीं होंगे, मैट फिनिश में आता है, बैक में भले ही प्लास्टिक है लेकिन बिल्ड क्वालिटी जब आप इन हैंड फील या टच करोगे तो बहुत ही अच्छी आपको मिलने वाली है। तो वो बैक से लुक वाइज यार vivo में हर स्मार्टफोन मुझे लगता है एक नंबर होते हैं, यहाँ पर भी एक नंबर आपको मिलेंगे। देखो अंडर 190 ग्राम आपको इसका वेट मिलेगा, तो वन हैंड यूज इसके अंदर बहुत ही आराम से आप कर सकते हो। बहुत बड़ा स्मार्टफोन भी आपको नहीं मिलता है, तो easy to use one hand friendly वाला आपको ये मिल जाएगा। बैक से लुक एक नंबर का है, इन हैंड फील एक नंबर की आपको मिल जाएगी। हाँ, एक नंबर का आपको इसके अंदर 3.5 mm जैक नहीं मिलता है, उसको कट आउट कर दिया है। अब यार आप मुझे जरूर से कमेंट करके बताओ कि 3.5 mm जैक होना चाहिए था कि नहीं होना चाहिए था। कमेंट करने जा रहे हो यार, इसी तरीके की वीडियो पसंद आती है तो सब्सक्राइब वाला बटन भी मिलेगा ना, उसको दबाओगे तो एक जगमग जगमग हो जाता है। साथ ही साथ यार लाइक वाला बटन भी दबा देना अगर ऐसी ही ऑनेस्ट वीडियो देखना आप पसंद करते हो। वैसे इसके अंदर आपको हाइब्रिड सिम स्लॉट मिल जाता है और 5G के बैंड भी 8 मिलेंगे। 5G कनेक्टिविटी भी मैंने देखी है अच्छी आ रही थी, वाईफाई कनेक्टिविटी के अंदर भी कोई इशू इसके अंदर नहीं आया है। अब मैं सबसे पहले यार देखो डिस्प्ले की बात करना चाहूंगा, क्योंकि फ्रंट में यहाँ पे यार 6.67 इंच की 120 hertz full HD plus AMOLED display मिलती है, 8 बिट का पैनल है। अब देखो यहाँ पे बेजल्स वगैरह देखोगे, हाँ नीचे जो बॉटम का चिन्ह है थोड़ा सा बड़ा आपको जरूर से लगेगा, लेकिन ओवरऑल जो ऊपर नीचे साइड वगैरह भी देखोगे ठीक यहाँ पे मिल जाती है। अब देखो मेनली क्वालिटी वाइज यहाँ पे जब बात करते हैं ना तो कलर्स वगैरह इसके यार मुझे बहुत सही लगे। और ये HDR10 सर्टिफाइड आपको डिस्प्ले मिलेगी, इसके अंदर आप नेटफ्लिक्स के अंदर भी HDR वाले कंटेंट को स्ट्रीम कर पाओगे। ये बीस हजार रुपए के अंदर यही स्मार्टफोन देता है मेरे ख्याल से। बाकी उसके अलावा देखो कलर्स वगैरह की अगर मैं नॉर्मली बात करूं तो का, काफी पंचियर साइड में कलर आते हैं, कॉन्ट्रास्ट वगैरह देखोगे काफी वेल मेंटेन रहता है। इवन व्यूइंग एंगल भी आपको इसका बहुत ही ज्यादा बेहतरीन मिलेगा। देखो कंटेंट वगैरह एंजॉय आप बहुत ही ईजिली इसके अंदर कर पाओगे।
अच्छी क्वालिटी में यहाँ पे डिस्प्ले निकल के आती है। 4K HDR का भी इसके अंदर सपोर्ट मिलता है, कोई भी आपको दिक्कत नहीं आएगी। 4K video YouTube के अंदर भी चला लो, और जैसे मैंने बताया HDR video आप नेटफ्लिक्स वगैरह के अंदर भी स्ट्रीम कर सकते हो, तो उधर भी काफी ज्यादा सही रहती है। ओवरऑल डिस्प्ले सही है। हाँ, इसके अंदर ड्रैगन टेल स्टार 2 की प्रोटेक्शन मिल जाती है, ठीक ठाक सी वो प्रोटेक्शन और प्री अप्लाइड स्क्रीन प्रोटेक्टर आपको लगा हुआ ऑलरेडी मिलेगा। जो पीक ब्राइटनेस है 1800 निट्स आती है, आउटडोर विजिबिलिटी में कोई समस्या नहीं है। लेकिन इसी कंपैरिजन में रियलमी या नार्जो डिवाइस आते हैं उसमें ब्राइटनेस थोड़ी सी मुझे ज्यादा मालूम दी है। उसका फुल कंपैरिजन मैं इसके साथ बहुत जल्दी लेके आऊंगा, तो चैनल को सब्सक्राइब जैसे मैंने बोला जरूर से करके रखना। लेकिन ओवरऑल डिस्प्ले आपको आउटडोर विजिबिलिटी में कोई समस्या नहीं देगी, विजिबल हो जाती है। बाकी देखो इसके अंदर इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है, क्विकली अनलॉक हो जाएगा। हाँ, इसके अंदर डुअल स्पीकर भी यार कंपनी ने दिया है, लाउड हो जाता है, ठीक ठाक सी आपको लाउडनेस के साथ ठीक ठाक सा स्पीकर मिल जाता है, बहुत ज्यादा तगड़ा नहीं है। इवन जो हैप्टिक्स है यानी वाइब्रेशन मोटर है वो भी आपको एवरेज वाले ही इसके अंदर मिलते हैं। लेकिन यहाँ पे जो बैटरी है 5000 थाउजेंड एम एच बैटरी मिलती है। थोड़ा अभी मैं इसको यूज करूंगा, उसके बाद आपको फुल टू बताऊंगा किस तरीके की बैटरी है। चार्जिंग 44 वॉट की मिलती है, अभी मैंने इसको एक दो बार चार्ज भी करा है, एक घंटा दस मिनट के अराउंड लेता है ये फुल चार्ज होने में। लेकिन यस, जो प्रोसेसर है जो कि एक मेन हाईलाइट पॉइंट है, मीडियाटेक Dimensity 7200 वाला चिपसेट आपको इसके अंदर मिलेगा। ऑन पेपर स्कोर्स वगैरह आप देख लो, काफी बेहतरीन यहाँ पे आते हैं। यूएफएस 2.2 की स्टोरेज के साथ यहाँ पे आता है। सबसे पहले अगर मैं डे टू डे यूज में आपको एक चीज दिखाऊं तो देखो यार, इसके अंदर ऐप ओपनिंग या क्लोजिंग कोई खास एनिमेशन नहीं देखने को मिलता है। तो ये जगह थोड़ा सा अगर मैं कहूंगा कंपनी इंप्रूव करेगी तो बहुत ज्यादा बेटर होगा। लेकिन अगर आप नॉर्मली ऐप्स वगैरह को ओपन या क्लोज करके मैं अगर आपको जल्दी जल्दी भी दिखाऊंगा तो देखो ज्यादा शटर लैग्स वगैरह नहीं देखते हैं, यूआई में शटर्स वगैरह नहीं देखने को मिलते हैं। ओवरऑल ठीक यहाँ पे स्मूथर वर्क करता हुआ आपको मिलेगा। नॉर्मल यूज में ज्यादा कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यस वही है ना कि यूआई के अंदर कोई खास एनिमेशन नहीं मिलता है। मल्टीटास्किंग वगैरह भी अगर आप करना चाहोगे तो अच्छे तरीके से कर लोगे, ज्यादा कोई आपको दिक्कत नहीं है। जैसे कि काइनमास्टर के अंदर अगर आप हैवी एडिटिंग वगैरह करना चाहते हो इसके अंदर स्मूथली कर लेगा। तो ज्यादा हैवी लोड वाले अगर आपको टास्क करने हैं बीस हजार रुपए के अंदर ये स्मार्टफोन आपके लिए बिना अटके ईजिली कर देता है। इवन अगर आप सोच रहे हो गेमिंग कैसी होगी तो बीजीएमआई इसके अंदर आप एक्सट्रीम सेटिंग के अंदर खेल सकते हो। सबसे अच्छी चीज मैंने देखी है ना भाई, हीट नहीं होता ये फोन। मतलब इतनी गर्मी ऑलरेडी हो चुकी है ना मेरे एरिया में, बाहर भी लेके गया मैंने, कैमरा टेस्ट वगैरह भी बहुत तगड़े तरीके से करा, बिल्कुल भी ये हीट नहीं हुआ था, मतलब वार्म तक फील नहीं देता है। इवन जब मैंने इंडोर के अंदर गेमिंग भी करी भाई बिल्कुल भी हीट नहीं हुआ, गेमिंग भी एकदम स्मूथ चलती हुई आपको मिलती है। कांस्टेंट मैं कहूंगा 55 के अराउंड आपको एफपीएस इसके अंदर मिलता है, तो तगड़ी गेमिंग भी आपको यहाँ पे ये इजीली करा देगा। तो यार मेरे हिसाब से यार ऑप्टिमाइजेशन अच्छी करी गई है, लेकिन वही है यूआई की जैसे कि मैं बात कर रहा हूं। देखो सबसे पहले टू प्लस थ्री इयर्स का अपडेट का प्रॉमिस यहाँ पे आपको मिल जाता है। एंड्रॉइड 14 के साथ आउट ऑफ द बॉक्स यहाँ पे निकल के आती है। आउट ऑफ द बॉक्स आपको यहाँ पे यार hot apps and hot games भी जरूर से मिलते हैं एंड कुछ ब्लोटवेयर्स वगैरह भी आपको इसके अंदर जरूर से मिल जाएंगे। इवन vivo के वी स्टोर जो है, वी का ऐप स्टोर जो है, उसके भी नोटिफिकेशन वगैरह आते हैं, आपको वो नोटिफिकेशन बंद करनी पड़ेगी, उसके बाद नोटिफिकेशन ज्यादा आपको परेशान नहीं करेंगे।
और hot apps and hot games को भी आप बंद कर दो तो वो क्लीन आपके लिए ज़रूर से हो जाएगा। उसके अलावा जैसे मैंने बोला एनिमेशन वगैरह की थोड़ी सी ज़रूर से इसके अंदर कमी है, वरना आप फीचर्स वगैरह देखोगे, लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशन कर सकते हो, डुअल ऐप बनाना हो, वैसे सारे कस्टमाइजेशन है, एनिमेशन वगैरह वाले कस्टमाइजेशन है, बहुत सारी चीज़ें आपको इसके अंदर मिलती है, तो कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। यूआई में भी नया लुक आया है तो वो भी दिखने में अच्छा रहता है। इवन अगर आपको चुपके से कॉल रिकॉर्डिंग करनी है वो भी आप इसके अंदर ईजिली कर सकते हो। तो यूआई में बस थोड़ी मोड़ी चीज़ों की कमी है, आई थिंक वो इंप्रूव होगी तो और भी ज़्यादा बेटर यहाँ पे यूआई निकल के आ जाती है। लेकिन जब इन दी एंड बात करते हैं कैमरास की, यहाँ पे अगर आप मेन सेंसर देखोगे तो 50 मेगापिक्सल का सोनी का I M X eight eight two वाला मिल जाएगा। इसके अंदर आपको ओआईएस के साथ मिलता है, प्लस 2 मेगापिक्सल का एक बोका कैमरा है एंड आपको एक फ्लिकर सेंसर भी इसके अंदर मिलता है। फ्रंट में सेल्फी कैमरा आपको 16 मेगापिक्सल का मिलेगा। सिमिलर चीज आपको यहाँ पे iQOO Z9 के अंदर भी देखने को मिलती है, बस iQOO में जो फ्लिकर सेंसर है वो यहाँ पे एक मिस आउट होता हुआ मिलेगा, लेकिन इससे बहुत ज्यादा फर्क मुझे यहाँ पे समझ में नहीं आया है डे टू डे यूजेस के अंदर। वैसे आप देखो बैक कैमरा से आप vivo के अंदर फोर के थर्टी एफ पी एस तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो।
ऑलराइट, तो यहाँ पे आप देख सकते हो फोर के थर्टी एफ पी एस की यहाँ पे वीडियो रिकॉर्डिंग मिल जाएगी। सबसे पहले एक बार मेरे को देख के बताओ कि कलर्स आपको किसमें ज्यादा बेटर लग रहे हैं। यहाँ पे देखो सन की डायरेक्ट यहाँ पे रोशनी मेरे चेहरे पे पड़ी है, तो एडजस्ट कौन अच्छी तरीके से कर पा रहा है। थोड़ा मैं और थोड़ा मूव होता हूँ तो यहाँ पे हल्का फुल्का स्टेबलाइजेशन भी देख लेना। वैसे आगे मैं आपको स्टेबलाइजेशन दिखाता हूँ, लेकिन बैक होता हूँ मैं, सन जब मेरे पीछे आता है तो यहाँ पे ये मेन चीज़ देखने वाली होती है कि अच्छे से आपके फेस को कौन यहाँ पे रिटेन कर पा रहा है, किसमें आपको लग रहा है कि यार आपके हिसाब से ज़्यादा बेटर कलर्स को रिटेन कर रहा है, किसमें मेरी स्किन को ज़्यादा बेटर रिटेन करने के साथ साथ बैकग्राउंड को अच्छे से रिटेन कर रहा है। ये थोड़ी सी यहाँ पे देखने वाली चीज़ होती है वीडियो रिकॉर्डिंग के मामले में। थोड़ा सा शैडो एरिया में आते हैं, वहाँ पे थोड़ा सा लो लाइट है या थोड़ा सा शैडो है, डार्कनेस है, तो वहाँ पे आप जरूर से देख के बताओ किसी ने ग्रेनीनेस तो आपको यहाँ पे मालूम नहीं दे रही है, तो किस तरीके से है ये एक बार ज़रूर से देख के बताना। अब फटाफट एक बार ना स्टेबलाइजेशन टेस्ट करते हैं, आ जाओ जल्दी फटाफट। तो यहाँ पे आप ज़रूर से देख सकते हो स्टेबल वीडियो किसमें आपको ज़्यादा बेटर लग रही है, कमेंट करके मुझे ज़रूर से यहाँ पे बता देना।
वीडियो रिकॉर्डिंग देख लो यार, अच्छी स्टेबलाइजेशन के साथ निकल के आती है, कलर्स वगैरह भी अच्छे से मैं कहूँगा यहाँ पे एडजस्ट कर लेता है। इवन फ्रंट सेल्फी कैमरा मैं कहूँगा ten eighty P thirty F P तक ही लिमिटेड है, यहाँ पे भी फोर के वगैरह होता है या ten eighty P sixty F P S होता, आई थिंक बहुत बेटर हो सकता था।
ऑलराइट, तो यहाँ पे आप देख सकते हो फ्रंट सेल्फी कैमरा की video recording. Do tell me यार किसमें ज़्यादा बेटर आपको लग रही है। आ, अगर बैकग्राउंड वगैरह देखें तो यहाँ पे देखो कौन ज़्यादा अच्छी तरीके से एडजस्ट कर पा रहा है। इवन स्किन को भी देख के मेरे को ज़रूर से बताना किसमें ज़्यादा बेटर लग रही है। थोड़ा सा आपको और भी दौड़ के दिखाता हूँ, लेट्स सी तो स्टेबल किसमें है ये ज़रूर से मेरे को बताओ कमेंट सेक्शन में। लेकिन एक चीज़ ज़रूर से ध्यान दो कि बैकग्राउंड में यहाँ पे कौन अच्छे से मेरे फेस को एक्सपोज कर पा रहा है एज़ कम्पेयर अगर देखो एकदम हार्श लाइटिंग है तो कौन ज़्यादा बेटर तरीके से कर पा रहा है। इवन यहाँ पे देखो रेड को कौन ज़्यादा बेटर, ये रेड है पिंक नहीं है। अगर किसी में पिंक आ रहा है ना एक बार कमेंट करके मेरे को ज़रूर बताना।
थर्टी एफ पी एस है, स्टेबलाइजेशन थोड़ा क्रॉप्ड इन होकर यहाँ पे वीडियो वगैरह निकल के आती है, लेकिन ओवरऑल आपको वीडियो में ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। अच्छी चीज़ मुझे ये लगी कि यार ten eighty P twenty four F P S के अंदर आप इसके अंदर बुका वीडियो रिकॉर्डिंग भी कर सकते हो।
ऑलराइट, तो यहाँ पे आप देख सकते हो बुके वीडियो रिकॉर्डिंग का भी ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है।
vivo यहाँ पे 1080p 24 FPS में रिकॉर्ड करता है, इस तरीके से बोका मोड मिलता है।
तो पोर्ट्रेट मोड में वीडियो रिकॉर्डिंग करना वो चीज़ एक मजेदार वाला फीचर मिल जाता है। अब देखो इसके अंदर कोई अल्ट्रा वाइड कैमरा नहीं मिलता है। सिमिलर चीज आपको जो iQOO का Z9 है इसके अंदर भी कोई अल्ट्रा वाइड कैमरा नहीं मिलेगा। दोनों की इमेजेस मैं आपको साइड बाय साइड बताता हूं, आप मेरे को जरूर से देख के बताओ कि यार दोनों में से कौन सी ज्यादा आपको बेटर लग रही है। मैं तो कहूंगा मोटा मोटी यार दोनों की इमेजेस काफी ज्यादा सिमिलर यहाँ पे निकल के आती है। देखो दोनों का यार जो कलर करेक्शन है वो बहुत अच्छा है, दोनों के यार जो एचडीआर ट्यूनिंग है काफी ज्यादा बेहतरीन निकल के आती है। फेस के अंदर आपको देखो यार जो रिटेन आपकी डिटेल्स के साथ साथ आपको बैकग्राउंड को करके रखता है वो बहुत ज्यादा अच्छा है। जो आपका कलर है उसको भी मेंटेन करके रखता है, ऐसा नहीं है कि कलर्स वगैरह को एकदम ओवर बूस्ट कर दे। स्किन की ट्यूनिंग यहाँ पे अच्छी है, इवन पोर्ट्रेट मोड का एज डिटेक्शन भी काफी ज्यादा बेहतरीन है, खास करके लो लाइट के अंदर भी डिटेल्स वगैरह बहुत ही ज्यादा अच्छी यहाँ पे निकल के आती है और इमेजेस के सैंपल बहुत ही ज्यादा सिमिलर भी आपको दोनों में ही लगेंगे। लग रहे हैं कि नहीं लग रहे हैं कमेंट करके जरूर से बताना। लेकिन अच्छी चीज मुझे लगी यार इसका सेल्फी कैमरा, 16 मेगापिक्सल का जो सेल्फी कैमरा उसमें जो डेप्थ है, जो डिटेल है वो बहुत ज्यादा अच्छी यहाँ पे आपको मिल जाती है। सेल्फी कैमरा को किसी भी सिचुएशन में आप खींचो, एकदम हार्श लाइटिंग के अंदर खींचो या बैकग्राउंड में अगर आपके एकदम फेस में भी लाइटिंग आ रही है तब भी आपके फेस को अच्छी तरीके से यहाँ पे ये कंट्रोल करके रखता है। इवन लो लाइट के अंदर भी देखोगे ना यार डिटेल्स वगैरह के साथ जो पिक्चर क्वालिटी है यहाँ पे इमेजेस की वो अच्छी यहाँ पे रहती है। इवन एज डिटेक्शन भी आपको अच्छा मिल जाएगा। और यहाँ पर भी मैं कहूँगा iQOO से बहुत सिमिलर यहाँ पे इमेजेस वगैरह निकल के आ रही है। वैसे इन दोनों का एक फुल कंपैरिजन भी, भी आपके लिए बहुत जल्दी लेके आऊंगा, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना और आपको वो फुल कंपैरिजन देखना है। लेकिन फिलहाल अगर आपका अट्ठारह हज़ार रुपये का बजट है, अगर आप सोच रहे हो कि एक अच्छा कैमरा वाला स्मार्टफोन चाहिए, अच्छी परफॉर्मेंस वाला स्मार्टफोन चाहिए, इवन लुक्स वगैरह में भी तगड़ा होना चाहिए, vivo T3 उस सभी चीज़ों में मेरे हिसाब से टिक मार्क यहाँ पे कर देता है। हाँ, इसके अंदर थोड़ी सी जो चार्जिंग है मैं कहूँगा थोड़ा सा स्लोअर साइड में है। बाकी आप डिस्प्ले देखोगे बेजल्स और पतले होते तो और भी ज़्यादा मजेदार होता है। ये छोटी मोटी चीज़ें हैं जैसे अल्ट्रा वाइड कैमरा नहीं है, अगर आपको इस चीज़ में कोई दिक्कत आती है तो उस हिसाब से आप देख लो, वरना यार फोन तो मैं कहूँगा ओवरऑल काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन मुझे लगा है। बाकी अगर आपका कोई और क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में जरूर से पूछ सकते हो। वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर किए बिना कहीं मत जाना। टेक केयर, बाय बाय।